हेलो दोस्तों, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। आज की रेसिपी मैंने बनाई है मेथी की। तो मैंने मेथी लिया है, ये करीब वज़न में 250 ग्राम था। तो इसे मैंने अच्छी तरह से बिल्कुल जो मुलायम मुलायम जो पत्ते होते हैं ना, उसे मैंने ले लिया और अच्छी तरह से इसे हमने धो लिया है। धोने के बाद इसे हम बहुत ही बिल्कुल बारीक से इसे हम काट लेंगे। आप इसे चॉपर में डाल करके भी चॉप कर सकते हैं और नहीं तो फिर इसी तरह से चाकू से बिल्कुल बारीक बारीक से काट लेंगे। ये बहुत आसानी से कट भी जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं आती है। तो इसे हम काट लिए हैं। अब हम लेंगे एक दूसरा बर्तन लेंगे, उसमें डालेंगे हम एक एक कप besan और उसमें डाल देंगे थोड़ी सी हल्दी कलर के लिए और स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। इसके साथ ही हम डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर के जगह पे आप इसमें हरी मिर्च का पेस्ट भी डाल सकते हैं या चिली फ्लेक्स भी इसमें डाल सकते हैं। अब इन सबको हम मिक्स कर देंगे besan को। तो besan को अच्छी तरह से मिक्स कीजिएगा क्योंकि besan में गुठली ये सब होता है तो वो आसानी से इसे पहले इसे चम्मच से मसल मसल करके इसे आप कीजिएगा या विस्कर से आप इसे मिक्स कर सकते हैं। अब जो मेथी जो हमने काट करके रखा हुआ था उसे हम besan में इसी से मिक्स कर देंगे और उसी में डालेंगे हम पानी। तो पानी हमने एक कप besan लिया है तो उसमें हमने डेढ़ कप पानी डाला है, उसी कप से डाला है जिससे हमने besan लिया है। और थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल करके इसका एक मिक्सचर तैयार कर लेंगे। तो इसे ज़्यादा पतला या गाढ़ा नहीं करना है। अब हम इसके मसाले तैयार कर लेते हैं। तो एक मैंने बड़े साइज़ का प्याज लिया था, उसमें डाल दिया है एक चम्मच जीरा, मरीच, लौंग, इलायची, दालचीनी का टुकड़ा, जावित्री और बड़ी इलायची का हमने उसे दा, दाने को निकाल लिया और उसका छिलका अलग रख दिया है और इसे हम पीस लेंगे। अब हमने रखा है कढ़ाई, कढ़ाई में डालेंगे एक चम्मच तेल। तेल आप कोई सा भी ले सकते हैं। तो मैंने इसमें सरसों का तेल डाल दिया है। जब तर, तेल गर्म हो जाएगा तो इसे हम चारों तरफ से मिला देंगे, मतलब फैला देंगे तेल को। और जो मिक्सचर जो हमने तैयार करके रखा था मेथी और besan का, उसे हम उसी में डाल देंगे कढ़ाई में और उसे हम लगातार चलाते रहेंगे, नहीं तो ये जमने लगता है, बिल्कुल गाढ़ा होने लगता है। तो इसे लगातार चलाते रहेंगे, नहीं तो ये कहीं पतला कहीं मतलब नीचे से जल भी सकता है। तो इसलिए इसे लगातार चलाते रहिएगा और इसे बहुत ज़्यादा बिल्कुल गाढ़ा, बिल्कुल बहुत ज़्यादा टाइट से नहीं करना है इसका। ये देखिए, ये बस इतना ही इस तरह से इसका होना चाहिए, इसका मिक्सचर तैयार। और थाली में हमने तेल लगा करके रख लिया है। अब जो मिक्सचर जो हमने तैयार किया है besan मेथी का, उसे हम थाली में निकाल देंगे और इसे हम चारों तरफ से इसे हम फैला देंगे। और बहुत ज़्यादा नहीं मोटा रखेंगे और नहीं इसे बहुत ज़्यादा पतला फैलाएंगे। तो इस तरह से मैंने इसे फैला लिया है। अब इसे हम रख देंगे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए।
अब ये ठंडा हो गया है तो इसे हम चाकू से काट लेंगे। ये बहुत ही आसानी से कट जाते हैं। आप इसकी इसकी जो साइज़ है वो आप अपने हिसाब से रखिएगा, जितना भी मतलब छोटा बड़ा साइज़ हो आप वो अपने हिसाब से कटिंग कीजिएगा। तो मैंने थोड़ा छोटे छोटे पीसेस में कट किए हैं। तो ये बहुत ही आसानी से ये थाली में से निकल भी जाते हैं। ये देखिए, ये इस तरह से बिल्कुल आसानी से निकल जाएंगे। अब हम इसको रखेंगे साइड में। अब हम लेंगे एक कढ़ाई, कढ़ाई को हमने साफ़ करके ले लिया है और उसमें डाल देंगे तीन चार चम्मच तेल और उसमें डाल देंगे हम एक चम्मच जीरा और जो बड़ी इलायची का छिलका जो हमने रखा था वो डाल देंगे और एक तेज़पत्ता तोड़ करके डाल देंगे उसमें। जब वो गर्म हो जाएगा और कुछ सेकंड के लिए इसे हम भून लेंगे मसालों को। अब जो मसाला जो हमने पीस करके रखा हुआ था वो हम कढ़ाई में डाल देंगे तेल में और उसे हम मिक्स कर देंगे। इसे भूनना है और इसमें हम कुछ और मसाले भी डालेंगे। तो इसमें डालेंगे हल्दी एक छोटा चम्मच, धनिया पाउडर डेढ़ चम्मच, लाल मिर्च पाउडर। तो मैंने इसमें मसाले में हरी मिर्च नहीं पीसा था तो इसलिए मैंने इसमें एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है। आप अपने हिसाब से डालिएगा। और डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक और ये अदरक और लहसुन का पेस्ट। तो इसे मैंने कद्दूकस करके ले लिया था। अब इसे हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और थोड़ा पानी डाल करके इसे हम भूनेंगे जब तक कि ये तेल ना छोड़ दे। और आंच को हम मीडियम हाई पर ही रखेंगे। अगर कुछ काम कर रहे हैं तो आंच को धीमा कर दीजिए और इसे ढक करके या ऐसे अच्छी तरह से इसे चलाते हुए अपना भून भून लीजिए। और इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे। पहले हम मसाला भुन गया है, अब इसे पहले मसाले को पानी में थोड़ा सा मिक्स कर देते हैं। ये देखिए, ये मसाले बिल्कुल अच्छी तरह से तैयार हो गए हैं, तेल भी छोड़ दिया है इसने। अब इसमें डाल देंगे हम एक कप पानी। पानी आप अपने हिसाब से डालिएगा, तो मैंने इसमें एक कप पानी डाला है। इसमें डाल देंगे एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च कलर के लिए, इससे कलर अच्छा आता है। अब अच्छी तरह से हम इसमें मिक्स कर देंगे। अब एक उबाल आने देते हैं पानी में, मसाले में जो हमने भून करके रखा हुआ है पानी डालकर। अभी पानी उबल गया है, मतलब उबाल आ गया है उसमें, तो जो बेसन के जो मिक्सचर जो काट करके तैयार करके रखा हुआ था वो सब हम इसमें डाल देंगे और इसे हम थोड़ा सा ढक करके पाँच मिनट के लिए धीमी आंच पर पकने देंगे, ताकि जो बेसन के जो पीसेस जो हैं वो अच्छी तरह से मसालों और तेल को मतलब नमक को अच्छी तरह से उसमें सोख ले। और इसमें जब सब्ज़ी तैयार हो जाए तो फिर इसमें धनिया पत्ती डाल करके सर्व करेंगे। तो रेसिपी हमारी कैसी लगी तो ये आप मुझे ज़रूर बताइएगा। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ like share और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और मुझे भी बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। आपके यहाँ इसे किस तरह से बनाते हैं ये भी मुझे बताइएगा। हमारे यहाँ तो इस तरह से ही बनाते हैं। वैसे thanks for watching.